So hello everyone students, कैसे हो? होपफुली सारे अच्छे होंगे और एंजॉय कर रहे होंगे। तो आप लोगों का HCS का अभ्यास कैसा चल रहा है? कहने का मतलब है HCS Prelims जो हमारे पास एग्जाम होना है, ठीक है, क्या उसकी तैयारी आप लोगों की ऑन ट्रैक चल रही है, सही चल रही है? क्या उसका अभ्यास कर रहे हैं आप लोग? जी हाँ, क्योंकि हम भी Abhayash 2.0 यहाँ पे कर रहे हैं। तो क्या आप अभ्यास को कर रहे हैं इसको? सबसे पहली बात ये, प्लीज कमेंट सेक्शन में बताइएगा हाँ या ना। दूसरी बात देखिए, हम तो ये कर ही रहे हैं, इसको छोड़ के बहुत सारी चीजें हैं जो आप लोगों को और अच्छे तरीके से करनी है, डेवलप करनी है और समझनी है और करनी है। वो कैसे करेंगे? देखिए, मैं अगर बात करूं abhimanu IAS number 1 institute in HCS preparation, क्यों क्यों भाई क्यों? क्योंकि 41 प्लस सिलेक्शंस थी आपके पास 2021 में, 41 से ज्यादा सिलेक्शंस थी, कोई छोटा नंबर नहीं होता, 41 प्लस, क्लियर। और 2022 में जहां पे 50, जहां पे मेरे ख्याल 60-62 बच्चों को ही आया था लेटर, तो उसमें से भी कितना, या बुलाया था उसमें से भी कितना, 27 से ज्यादा बच्चे, क्लियर। तो ये मत सोचिए 41 से 27 पे आके डिक्लाइन, नहीं जी, इंक्लाइंड है, ये ऊपर ही गए, नीचे नहीं आया। परसेंटेज में देखो बहुत तो अच्छा डेटा मिलेगा आपको, क्लियर। तो प्लीज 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 इस लेक्चर को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करना मत भूलिए। चलिए देखिए, HCS Prelims Fast Track Batch, ये बेटा आपका लाइव बैच है, फीस सिर्फ और सिर्फ 35,000 है और ये वैलिड डेज के वैलिड उसके लिए है, एक वैलिड ऑफर है ये, क्लियर। 75 डेज के लिए है, कुछ एक लिमिटेड टाइम के लिए ही ये एक्चुअली वैलिड है, कहने का मतलब ये है, ठीक है। नेक्स्ट देखिए क्या है, अगर मैं बात करूं इसमें आपको क्या मिल रहा है, देखो इसमें आपको ऑफलाइन क्लासेस मिल रही है, आप ऑनलाइन भी कर सकते हैं, इसमें आप ऑनलाइन मिल रही है, <clears throat> इसमें आपको CSAT की क्लासेस मिलेंगी, इसमें पीडीएफ नोट्स मिलेंगे आपको, इसमें टेस्ट सीरीज मिल रही है और इसमें डेडिकेटेड मेंटरशिप मिल रही है। 75 डेज का कोर्स है और ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों बैचेस इसमें अवेलेबल है मेरे पास, क्लियर। चलिए नेक्स्ट देखिए क्या है मेरे पास। चलिए मैं आज बात करूंगा भाई एजेस की। हम अभी पीछे से बहुत सारे 3-4 सेशन हमारे हो चुके हैं और होपफुली आपको पसंद भी आ रहे हैं। अगर मैं बात करूं अब हम एजेस को किस तरह से लेते हैं, देखो लास्ट लेक्चर मैंने एवरेज का, उसमें थोड़ा सा मैंने झलकी दिखाई थी आपको कि बेसिकली एजेस को हम कैसे करते हैं चैप्टर को। बेटी बेसिकली एजेस होता क्या, देखिए जैसे हम बात करूं ए और बी, एवरेज में क्वेश्चन किया था बट आज मैं बिल्कुल कॉन्सेप्ट से चलूंगा आपके साथ, क्योंकि 3-4 क्वेश्चन के आए हुए और अच्छे क्वेश्चन आए हुए। देखो ए एंड बी, अगर मैं ए और बी की बेटा बात करूं, मेरे पास सपोज करो ए है 15 साल का और बी है 20 साल का, क्लियर। मुझे कभी भी रेशो से मतलब नहीं है जब तक क्वेश्चन में ना दियो, क्लियर। 5 साल के बाद अगर मैं कहूं ये भाई कितने का हो गया, ये भाई हो गया 20 साल का और ये कितने का हो गया 25 साल का। इसका मतलब एक चीज कांस्टेंट है मेरे पास।
एक चीज कांस्टेंट है, वो क्या याद बताएंगे बेटा, इनका एज का डिफरेंस। बस आपने ये याद रखना है कि एज डिफरेंस क्या है मेरे पास, कांस्टेंट है हमेशा एजेस के केस में, कि अगर एक चार साल बड़ा है तो हमेशा ही चार साल बड़ा रहेगा, चाहे वो एक करोड़ साल की बात की बात हो, है ना, बहुत लंबे टाइम की बात कर दी, बस एज का difference has to be constant. बस ये बात अगर आपने ध्यान रखी है तो आपको ये चीज ध्यान रखनी, क्लियर। चलिए चलिए जी, पहला क्वेश्चन क्या कह रहा है, ये है HCS 2022 का ही question. A is twice as old as B and C is thrice as old as A. कि भाई वो कह रहे हैं ए बी से दो गुना है तथा सी ए से तीन गुना है। If A's age is two year lesser than the average age of all the three A B C, इसका मतलब यदि ए की जो एज है वो क्या दी है, if A's age is two year lesser than the average age of A B C, इसका मतलब जो ABC की प्रेजेंट एवरेज है उससे दो साल कम है क्या, ए की एज। तो बताना मुझे सी की प्रेजेंट एज कितनी है। सबसे पहले चलिए रेशो बनाते हैं। देखो सबसे पहले ए और बी क्या दिया बेटा, A is twice as old as B, यानी ए क्या है, बी से दो गुना है, ठीक है। अब जब तक सी का रिलेशनशिप नहीं पता, कई बच्चे पहले गलती पता क्या करते हैं, वो पहले ही सी बना देंगे। एक बात याद रखिए, रेशो प्रोपोर्शन का सबसे बेसिक कॉन्सेप्ट क्या बोलते हैं कि जब तक आपके पास प्रॉपर एक नॉलेज नहीं है ना, प्रॉपर आपको बताया नहीं गया कि रिलेशन किस किस का है, प्री आपने किसी को भी नोटेशन नहीं देनी, क्लियर, मतलब पहले कुछ नहीं लिखना, ठीक है जी। अब क्या दिया है, if age age is twice और two year lesser than the average, मतलब उसके पहले एक और है, C is thrice as old as A, इसका मतलब क्या दिया है, पहले क्वेश्चन ये थी मेरी, दूसरी क्या दी है ए और सी, क्या दिया है, C is thrice as old as A, इसका मतलब सी क्या है थ्री और ये कितना मेरे पास ए, तो यहाँ पे आएगा एक, यहाँ कितना आएगा मेरे पास दो, तो तीन दूनी छह, तो सी कितना आ गया छह, ए कितना आ गया दो और बी कितना आ गया एक, six P two P N, इसे पी ले लूं मैं, कोई दिक्कत नहीं इसमें। अब क्या बोला, ए की एज क्या है, इनकी एवरेज, पहले एवरेज निकालो, यानी A plus B plus C divided by three, यानी six P plus two P plus P divided by three. इनकी एवरेज से दो कम है, किसकी एज, ए से, सो ए की एज कितने मेरे पास टू पी, तो बेटा ये कितना हुआ छह दो आठ एक नौ, nine P by three minus two P is equal to two, तो ये कितना आ गया three P, three P minus two P is equal to कितना टू, तो पी कितना आ गया सर टू आया जी। अगर पी मेरे पास टू आ गया तो सी की एज क्या कह रहा है वो, अगर मेरे पास पी की वैल्यू दो आई तो सी की एज कितनी आ गई, छह दूनी कितना, option number D is the right answer of this brilliant question. Clear है। चलिए बच्चों नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है मेरे पास, देखो 12 years ago the age of father was three times the age of his daughter. ये भी HCS 2022 का क्वेश्चन है। देखो 12 इयर्स अगो, मैं कहता हूँ ये मेरी प्रेजेंट एज है।
यानी इससे 12 साल पहले। 12 year ago the age of father was 3 times the age of daughter, मतलब फादर डॉटर कितनी है भाई, तीन रेशो एक है। आफ्टर 12 इयर्स यानी प्रेजेंट से बेटा 12 साल के बाद, प्रेजेंट से 12 साल के बाद father's age will be twice the age of the daughter, यानी टू रेशो वन। मैंने शुरू में आपको एक बात बताई थी कि मेरे पास एज का डिफरेंस हमेशा क्या रहना चाहिए बच्चों, कांस्टेंट यानी समान। यहां पे एज का डिफरेंस कितना है, टू, यहां पे एज का डिफरेंस कितना है, वन। आपने कुछ नहीं करना, आपने इस टू और वन का हमेशा एलसीएम ले लो। कभी भी जैसे तीन हो सकता है, यहाँ पे छह हो सकता है, तो उसका एलसीएम ले लो, तीन हो सकता है, दो हो सकता है, तो छह। तो इसको मुझे मल्टीप्लाई करना है एक से और इसको मल्टीप्लाई करना मुझे किससे, दो से। तो ये फादर एंड डॉटर, बेटा ये कितना हो गया, थ्री रेशो वन था, ये कितना होगा, फोर रेशो टू। इसका मतलब फादर की एज भी एक साल बढ़ गई और डॉटर की एज भी एक साल बढ़ गई, बट एक्चुअली में इनके एज का डिफरेंस कितना है, that is the point to be noted. क्या बारह साल है? नहीं, देखो ये प्रेजेंट से बारह साल पहले, ये प्रेजेंट से बारह साल बाद, यानी कितना हो गया टोटल, इसमें कितने साल का डिफरेंस हो गया, ट्वेंटी फोर ईयर्स का। क्लियर? तो इसका मतलब दो की वैल्यू कितनी है मेरे पास, चौबीस, ओ सॉरी दो की वैल्यू नहीं, यहाँ पे एक यूनिट की वैल्यू मेरे पास कितनी है, एक यूनिट की वैल्यू कितनी आ गई, चौबीस। अब क्वेश्चन क्या कह रहा है बेटा मेरे को, after twelve years father's age will be twice as the daughter, the ratio of their present age. देखो सबसे पहली बात, पिताजी की यहां लगाइए चौबीस गुना तीन कितना हो गया, बहत्तर, और डॉटर की कितनी है, चौबीस। ये कब है, ये आपकी प्रेजेंट से बारह साल पहले की एज है। तो इसमें क्या करूं, बारह और ऐड कर दूं, इसमें भी क्या करूं, बारह ऐड कर दूं, ये कितना होगा बेटा मेरा एटी फोर, और ये कितना हो गया मेरे पास थर्टी सिक्स। तो छह से करिए फोर्टीन और छह, तो कितना आ गया, क्या सेवन रेशो थ्री ऑप्शन में दिया है मेरे पास कहीं? जी हाँ बिल्कुल, ऑप्शन नंबर बी मेरा बिल्कुल सही उत्तर है इस प्रश्न का। क्लियर? चलिए नोट कीजिए फटाफट। चलिए चलिए जी, बहुत अच्छा क्वेश्चन है ये है भाई, बहुत important question. A mother has decided to sum and product of ages of her children Ishan and Anushka, the sum and product of their ages as 18 and 56। इसका मतलब वो क्या कह रहा है, इसके दो बच्चे हैं भाई, ईशान और अनुष्का। जब इनकी एज को, मतलब age of Ishan plus age of Anushka को मैंने ऐड किया तो मेरे पास कितना आ रहा है, 18 ईयर। और मैंने age of Ishan multiply age of Anushka किया तो मेरे पास कितना आ रहा है, <coughs> वो आ रहा है 56 इयर्स। ठीक है, उन तब the sum and product of their ages 18 and 56 respectively, the solution of which quadratic equation gives the possible age of Ishan and Anushka. काफी अच्छा क्वेश्चन है ये, इक्वल टू है, माइनस नहीं है। देखो अगर तो मैं एक बेसिक क्वाड्रेटिक इक्वेशन पे चलूं, जैसे a x square plus b x plus c is equal to zero, तो मेरे पास दो चीजें होती हैं, पहला सम ऑफ रूट्स, दूसरा होता है प्रोडक्ट ऑफ रूट्स। ठीक है, ये दो चीजें मेरे पास होती हैं। बट अब इन दो चीजों को मैं कैसे देखूंगा, बात सुनो मेरी। अगर मैं सम ऑफ रूट्स की बात करूं अकॉर्डिंग टू दिस क्वेश्चन, है ना, तो वो मेरे पास अगर मैं ये इक्वेशन लेकर चलता हूं तो मेरे पास बिल्कुल सीधी होती है माइनस बी अपॉन ए। ठीक है, वो क्या होती है मेरे पास माइनस बी अपॉन ए। देखो जरा, माइनस बी अपॉन ए, और ये क्या होता है मेरे पास सी अपॉन ए। तो मुझे कुछ ऐसी इक्वेशन ढूंढनी है कि इसको सेटिस्फाई करे। बट मैं ना, अब देखो अगर आपने क्वाड्रेटिक इक्वेशन नहीं पढ़ी तो इसका मतलब थोड़ी ना कि आप नहीं करोगे, प्रूफ प्रूफ की जरूरत नहीं है। ऑप्शन नंबर डी उठाओ, क्या होगा देखो, एक्स स्क्वायर माइनस अठारह x plus fifty six is equal to zero. इसका मतलब मेरे को क्या चाहिए, देखो एक्स स्क्वायर, अगर मैं यहां पर देखूं सम ऑफ रूट्स और आपके पास प्रोडक्ट ऑफ रूट्स, देखो सम ऑफ रूट्स कितना मेरे पास, minus of minus eighteen upon a कितना है वन, तो एटीन आ गए sum of roots. Product of roots क्या है fifty six upon one, fifty six आ गया आंसर। तो ऑप्शन नंबर डी आ रहा है कि नहीं आ रहा है, ये आपको देखना पड़ेगा। बट अगर बाई चांस आपको ये चीज नहीं पता तो आप एक चीज देखो कि आपके पास दो अलग अलग एजेस हैं और एजेस हमेशा पॉजिटिव रहेंगी, याद रखना नेगेटिव कभी नहीं आएंगी। तो जो मेरे रूट्स है ना इस इक्वेशन के अकॉर्डिंगली, वो दोनों के दोनों हमेशा बेटा पॉजिटिव आने चाहिए, नेगेटिव रूट्स मेरे पॉसिबल होंगे नहीं इस केस में। रीजन क्या है कि मेरे पास जो एज है हमेशा पॉजिटिव रहेगी, नेगेटिव एज कभी भी कंसीडर मैं नहीं करूंगा। क्लियर? तो इसके जब आप रूट्स बनाएंगे क्या आएंगे, x square minus fourteen x minus of four x, क्योंकि फोर्टीन इंटू फोर क्या होता है आपका fifty six plus fifty six is equal to zero, तो x into of x minus fourteen minus four into of x minus fourteen is equal to zero, तो x minus fourteen is equal to zero and x minus four is equal to zero. Clear? तो एक्स क्या आ गया मेरा फोर एंड फोर्टीन, और ये मेरे पास सही आंसर है। तो मेरे पास क्या आ गया ऑप्शन नंबर डी, बिकॉज हर इक्वेशन मुझे क्या देगी, नेगेटिव यहां से दे रही है। क्लियर? ये तो पॉसिबल ही नहीं होगा। क्लियर है? ये वाला भी नहीं जाएगा, इसमें दोनों उधर नेगेटिव आएंगे तो पॉजिटिव एक में आ सकते हो, ऑप्शन नंबर डी। ये बहुत इंपॉर्टेंट था और बहुत कम जगह पे इसका करेक्ट सोल्यूशन दिया हुआ है। क्लियर? तो प्लीज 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 भाई लाइक कर दो, शेयर कर दो, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दो, बिकॉज आपके पिछले साल का क्वेश्चन है ये। क्लियर? बहुत कम जगह पे अच्छी एक्सप्लेनेशन दी हुई है, तो यहाँ पे कुछ खास है कि अलग नंबर वन है तो किस रीजन से है। क्लियर? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, the product of Vidhi's age 3 years ago and her age 5 years later from now is 1 more than the twice her age present age with his present age. देखो मैं मानता हूं लेट प्रेजेंट एज, मैंने बोला पी है, ठीक है। वो क्या कह रहा है, the product of Vidhi's age 3 years ago, यानी 3 इयर्स अगो कितनी होगी मेरे पास, p minus of 3, clear. And 5 year later, 5 year later कितनी होगी, कितनी होगी, p प्लस 5। वो क्या कह रहा है, इन दोनों का प्रोडक्ट निकालो पहले। वो कह रहा है भाई इनका प्रोडक्ट कितना हुआ, p minus 3 into of p plus 5 is 1 more than twice her present age of with his present age. एक minute, 5 year later from now is 1 more than twice her present age. इसका मतलब क्या है, ट्वाइस हर प्रेजेंट एज। अब इस एक का फंड है, एक कहां पे आएगा, टू पी, टू पी के साथ आएगा कि ये जो इनका प्रोडक्ट दिया इसके साथ आएगा, आपने ये देखना है बस। ये समझ आ गया तो भैया खेल भी खत्म हो गया क्वेश्चन में। क्लियर, जल्दी से बताइए। 1 more than twice her present age, मतलब इसकी एज से एक ज्यादा। समझ आई बात, बस ये समझना था आपको। तो बेटा कितना आ गया, P square plus five P minus three P minus पंद्रह is equal to कितना, टू पी प्लस वन। ठीक है, 1 more than twice her present age, कि टू पाइस ऑफ प्रेजेंट से एक साल ज्यादा, तो ये कितना हो गया पी स्क्वायर, देखो ये कितना हो गया भाई, ये क्या कैंसिल आउट हो गया, टू पी बचा और टू पी उधर, तो पी स्क्वायर is equal to कितना आ गया, वन प्लस फिफ्टीन यानी कितना सिक्सटीन, पी कितना आ गया यहाँ से 4। अगर पी मेरा 4 आ गया तो मुझसे क्या पूछा है, with this present age, option number A 4 is the right answer. Clear, जल्दी से नोट कर लो इसको जरा, ऑप्शन से करके देखें इसको। देखो अगर 4 होता है कितना होता, 1, ये कितना होता 4 और 9, वो अगर ट्वाइस और प्रेजेंट एज, 4 दूनी आठ एक नौ, बिल्कुल सही, ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही है। और अगर बी को लेके चलता ये कितना आता 5, और ये कितना आता 13, 13 पंजे पैंसठ, पांच नहीं जाता ही नहीं। चलिए next question, a person's present age, a person's present age is 2/5 of age of his mother and after 8 years he will be 1/2 of the age of his mother. How old is the mother at present? देखो a present age of, uh, 2/5 of the age of his mother, ये क्या मेरे पर्सन है और ये क्या इनकी माता जी हैं, ठीक है। A present, a person's present age is 2/5 age of his mother, यानी इसकी अगर एज माता जी की एक है तो इसकी 2/5 है, 2/5 ऑफ 1, यानी अगर पर्सन की एज 2 है तो मदर की एज कितनी है, 5 टाइम्स है, है ना, 2/5 मतलब, मतलब 2/5 है ना। आफ्टर 8 इयर्स, यानी इस टाइम से 8 इयर्स, Eight years he will be one half of the age of his mother, यानी हाफ, यानी अगर माताजी दो साल की हैं तो ये एक साल के, कहने का मतलब ऐसे कुछ है। अब देखो जैसा मैंने आपको पहले प्रश्नों में बताया कि इस तरह के प्रश्नों में आपको क्या करना है, आपको हमेशा एज का डिफरेंस कांस्टेंट देखना है। एज डिफरेंस क्या चाहिए बेटा मेरे को, याद रखना एज का डिफरेंस क्या चाहिए मेरे को, कांस्टेंट। यानी यहाँ पे एज का डिफरेंस कितना है तीन, यहाँ पे कितना है एक, तो इसे किससे मल्टीप्लाई कर दो, एक से, और इसे किससे कर दो बेटा तीन से, तो ये कितना रहा टू रेशो फाइव। ये पर्सन है पी पर्सन, पी पर्सन और ये इनकी माता जी है, है ना, तो ये कितना हो गया तीन रेशो छह। क्लियर। अब देखो फिर वही बात, कौन सी भाई बताइए जरा कमेंट सेक्शन में बताइएगा, क्या समझ आ रहा है, नहीं आ रहा तो कहाँ दिक्कत आ रही है बताइएगा। देखो यहाँ पे कितना बढ़ा है एक यूनिट, यहाँ पे भी क्या बढ़ा है एक यूनिट, यानी एक यूनिट की वैल्यू कितनी है, एक यूनिट की वैल्यू है मेरी कितना बेटा एट ईयर्स। अगर एक यूनिट की वैल्यू मेरी एट ईयर्स है, what the question asking but how mother is old at present, तो माता जी कितने साल की हैं, तो माता जी कितने साल की हैं, तो आठ पंजे कितना हो गया चालीस। Option number C is the right answer of this question. Clear बच्चों, तो मेरा ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही है, चालीस साल। चलिए the present average age of family of five members is twenty six years. ये क्वेश्चन शायद हमने पहले कर लिया, चलो कोई बात नहीं। The present average age of family of five members is twenty six years, यानी मेरे को फाइव मेंबर है, A plus B plus C plus D plus E, इसके पांच मेंबर हैं और कितने ट्वेंटी सिक्स ईयर, यानी A plus B plus C plus D plus E, इनका भाई एवरेज एज टोटल एज कितनी हुई एक सौ तीस साल हुई। ठीक है, वो क्या करें, if the present age of youngest member of the family is ten year, इसका मतलब जो सबसे युवा इसमें मेंबर है वो कितने साल का है भाई, वो तीस साल का, सॉरी वो दस साल का। मैं मानता हूं let E is equal to youngest member, ठीक है, ये मैं मानता हूं भाई दस साल का है। ठीक है, फिर वो क्या कह रहे हैं, then what is the average age of family at the time of the birth of the youngest member. देखो इसका मतलब क्या है, और अगर ये ना भी दियो ना तब भी चलेगा। क्लियर। अब देखो वो क्या कहना चाह रहे हैं कि भाई यंगेस्ट मेंबर कि सबसे छोटे वाला मेंबर कितने साल का, दस साल का। इसका मतलब जब ये भाई साहब पैदा हुए होंगे तो सारे के सारे दस दस साल छोटे, यानी ये भी दस साल छोटा, ये भी दस साल छोटे, ये भी दस साल छोटे, ये भी दस साल छोटे और ये भी दस साल छोटे, यानी इनकी टोटल एज कितनी कम हो जाएगी, फिफ्टी ईयर। इसका मतलब एट द बर्थ of E total age of A B C D कितनी होगी? 80 ईयर। तो एवरेज कितनी होगी इनकी? A plus B plus C plus D divided by 4 is equal to कितना? 80 by 4 which is equal how much? 20। Option number D is the right one. Please like share subscribe करना मत भूलिए इस वीडियो को। चलिए जल्दी से नोट कीजिए, नेक्स्ट पे चल रहे हैं। हाँ जी, क्लियर हो गया क्वेश्चन। चलिए नेक्स्ट पे चल रहे हैं। ये है important question, ratio of ages of Mahesh and Nilesh. देखो एक महेश है, एक नीलेश है, कितनी है? फाइव रेशो एक्स, ठीक है। Mahesh is 18 year younger to Ramesh, after 9 year Ramesh will be 47 year old. देखो रमेश, तो रमेश की प्रेजेंट एज कितनी होगी? आज से 9 साल के बाद अगर 47 साल का है, 47 माइनस 9 कितना होगा आपके पास? अगर वो 47 साल का है तो कितने का होगा भाई? 38 का। यानी अगर मैं रमेश की बात करूं, रमेश 38 ईयर के, इसको के ले लो, चलो छोटा 5 यूनिट मान लो, ठीक है। और वो क्या कह रहा है, Mahesh is 18 year younger to Ramesh. इसका मतलब महेश इससे 18 साल छोटा है, तो ये कितने का होगा? 20 का। इसका मतलब कितने टाइम्स? 4 टाइम्स। इसका मतलब नीलेश भी क्या होगा भाई? 4 गुना, यानी कितना? 4x होगा। अब दूसरी बात सुनो, after 9 years Ramesh will be 47 year old if the difference between the age of Mahesh and Nilesh is the same as the age of Ramesh. इसका मतलब दो कंडीशन बनेगी, एक में Nilesh minus Mahesh is equal to 38 होगा, एक में क्या होगा? Mahesh minus Nilesh is equal to 38। Because अभी मुझे कुछ नहीं पता कि महेश और नीलेश में से बड़ा कौन सा, तो प्लीज ये कंडीशन को ध्यान रखिएगा बच्चों, बहुत अच्छा क्वेश्चन है ये। तो पहली कंडीशन उठाओ जरा, नीलेश यानी 4x minus of 20 is equal to 38, 4x is equal to कितना? 58, x कितना होगा? 58 बाई 4 यानी कितना? 29 बाई 2 यानी कितना? 14.5। नेक्स्ट में आप करेंगे तो डेफिनेटली आपके पास ये कंडीशन फुलफिल नहीं होगी, नेगेटिव आ जाएगी, क्योंकि 20 माइनस 38 माइनस आ गया फिर वो। क्लियर? चलिए इसको एक बार करिए, फिर हम देखते हैं। तो answer is option number D, 14.5 year is the right answer. Clear? तो जल्दी से लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलो बेटा इसको, ठीक है।
चलिए, When Ram was born his father was 32 years older than his brother, ठीक है, एंड ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है। And his mother was 25 year older than his sister. If Ram's brother is 6 year older than Ram and his mother is 3 year old, 3 year younger than his father, how old was Ram's sister when Ram was born? बड़ा अच्छा क्वेश्चन है, बताओ क्या आंसर है इसका। देखो, when Ram was born his father was 32 year older than his brother, मतलब अगर मैं बात करूं उसका फादर है, इसके ब्रदर से कितने साल बड़ा है? His father was 32 year older than brother, मतलब 32। और क्वेश्चन में मुझे क्या दिया है कि इसके Ram's brother is 6 year older than Ram and his mother is 3 year older. अच्छा ठीक है, अच्छा दूसरी कंडीशन क्या दी है मुझे, his and his brother and his mother was 25 year older than his sister. तो अगर मैं मदर की बात करूं वो क्या है, इसकी जो राम की सिस्टर है उससे कितने साल बड़ी है, 25 ईयर, ये दिया हुआ, ठीक है जी। If Ram's brother is 6 year older than Ram, मतलब कहने का मतलब क्या है कि जब राम पैदा हुआ तो उसका भाई 6 साल का होगा। अगर उसका भाई 6 साल बड़ा तो डेफिनेटली भाई राम का भाई आज कितने साल का होगा, 6 साल का। तो इसका मतलब ब्रदर अगर 6 साल का है तो 6 प्लस 32 यानी पिताजी कितने साल के भाई, 38 ईयर के। क्लियर। अब माताजी देखो और क्या दिया है, अब माताजी और पिताजी का भी तो कुछ दिया था, Ram and his mother is 3 year younger to his father, मतलब फादर माइनस मदर कितने है भाई, 3 ईयर। इसका मतलब 38 माइनस 3 is equal to माताजी की एज, तो माताजी कितने एज की हैं, 35 ईयर। क्लियर। तो भैया क्या बोल रहा है क्वेश्चन, अगर माताजी यहां से निकालिए, अगर माताजी 35 वर्षीय हैं तो is equal to is equal to sister plus 25। तो सिस्टर कितने साल की थी, 35 माइनस 25 इज इक्वल टू कितना, 10 ईयर। तो option number C is the right answer. Please, तो आपको मजा आया होगा, बड़ा एंजॉय किया होगा आपने इस लेक्चर, क्योंकि डिफरेंट सा लेक्चर था थोड़ा सा, इसके सोल्यूशन ज्यादा अवेलेबल भी नहीं है। क्लियर है? तो जैसे अच्छे सोल्यूशन लगे वो हमने आपको बेस्ट यहाँ पे अपने बता दिए। क्लियर? तो प्लीज इस लेक्चर को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना बच्चों, प्लीज मत भूलिए। क्लियर? चलिए, और अभ्यास तो आप कर ही रहे हैं, आपको फिर बता दूं एक चीज और मैं।
अगर आप HCS Prelims की तैयारी कर रहे हैं बेटा तो बैच आपका लाइव है, ऑफलाइन ऑनलाइन दोनों मोड में। 75 डेज का ये पूरा का पूरा आपके पास बैच रहने वाला है। क्लियर? और इसकी फीस सिर्फ और सिर्फ थर्टी फाइव थाउजेंड रुपीज है, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। इसमें आपको क्या क्या मिलेगा? इसमें आपको ऑफलाइन क्लासेस मिल रहे हैं, इसमें आपको ऑनलाइन क्लासेस मिल रहे हैं, इसमें आपको सीसेट क्लासेस मिल रहे हैं, पीडीएफ नोट्स मिल रहे हैं, आपको मेंटरशिप मिल रही है और आपको इसमें टेस्ट सीरीज भी मिल रही है। तो प्लीज जुड़े और अपना HCS अधिकारी बनने का सपना पूरा कीजिए abhimanu IAS के साथ, बिकॉज 41 प्लस सिलेक्शन थी 2021 में और 27 प्लस सिलेक्शन थी आपकी 2022 में। प्लीज इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करना प्लीज मत भूलिए। Thank you.